हे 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 हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आफ्टर द अमेजिंग वीक मैं हाजिर हूं आपके साथ दोबारा से। इस वीक में हम gold weekly analysis में देखेंगे कि गोल्ड में फंडामेंटली क्या हो रहा है। लास्ट वीक जो सीपीआई का डाटा आया था उसमें क्या डिसाइड हुआ, पीपीआई के डाटा में क्या मोमेंटम क्रिएट हुआ और आगे पूरा वीक फंडामेंटली और टेक्निकल मार्केट कैसे मूव कर सकती है, आगे कौन कौन से इवेंट हैं जिनको आपने मद्देनजर रखा है। स्पेशली मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से लेवल है, किन किन लेवल से आपने बाय करना है, किन किन लेवल से आपने सेल करना है। इसके साथ साथ हमारे साथ होंगे शकील भाई और अब्बास भाई। शकील भाई एफएमसी और अब्बास भाई आपको Fundamental analysis और ओपन इंटरेस्ट कोर्ट रिपोर्ट भी दिखाएंगे, तो वो भी आपने लाजमी देखना है। सो वीडियो इन्फॉर्मेशन से भरपूर होने वाली है, वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर दो अभी से और कमेंट में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज की gold weekly analysis. My name is Raheel Nawaz, welcome to ForexUstaad.com। Hey hello guys, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। अब देखते हैं हम गोल्ड के weekly forecast और सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रीवियस वीक में आ, क्या रिजल्ट रहे। तो प्रीवियस वीक में सबसे पहले आ, कोर पीपीए सीपीआई का डाटा था जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इस वीक के डाटाज की आ, जान था। तो सीपीआई का डाटा पॉजिटिव आया और उसका मार्केट के ऊपर आपने असर भी देखा। सीपीआई मंथ बाय मंथ भी पॉजिटिव आया, कोर भी पॉजिटिव आया, गो कि इतना ज़्यादा नहीं आया, ईयर बाय ईयर भी पॉजिटिव आया, जिसकी वजह से डॉलर इंडेक्स काफ़ी तगड़ा रहा इस वीक में। इसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम भी अच्छे आ गए, अनएम्प्लॉयमेंट कम हो गई थी अमेरिका में, वो भी एक बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट रही अमेरिका बहादुर के लिए, यूएस डॉलर के लिए। तो अमेरिका बहादुर फिर आपको पता है फिर गोल्ड सेल गिरता रहा इसी वजह से। एम्पायर स्टेट मैन्युफैक्चरिंग पॉजिटिव रहा और इसके अलावा रिटेल सेल नेगेटिव आया, रिटेल सेल ने धोखा दिया और इसके अलावा कोर रिटेल सेल भी नेगेटिव आया। अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग का डाटा तो वो पॉजिटिव आया। इसके अलावा अगर मैं प्री क्विकली क्विकली आपको बता रहा हूँ, इंपोर्ट्स प्राइस पॉजिटिव थी। जो इस वीक का सबसे इंपॉर्टेंट डाटा था जुम्मे वाले दिन वो था पीपीआई, पीपीआई पॉजिटिव आया। इसके अलावा PPI month by month positive आया, बिल्डिंग परमिट और बाकी कुछ डाटाज थे वो भी पॉजिटिव आए। अगर मैं कमिंग अप नेक्स्ट की बात करूं तो एफओएमसी के कुछ मीटिंग्स हैं अगले वीक में। अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम जाहिर है जुमेरात को होता ही है। अनएम्प्लॉयमेंट फ्लैश सर्विसेज पीएमआई है यूएसडी की, यूरो की और जीबीपी यूएसडी की, तो तीनों की फ्लैश सर्विसेज पीएमआई और फ्लैश मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा होता ही होता है। इस वीक में भरपूर होगा, हर करेंसी का होगा। इसके अलावा एग्जिस्टिंग होम सेल है और ये है अपकमिंग डाटा सिर्फ, बस ये पूरे वीक के डाटाज यही हैं और इसके अलावा कुछ भी नहीं है पूरे वीक में।
मैं क्विकली क्विकली गोल्ड के वीकली एनालिसिस भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ, क्योंकि अब्बास भाई ने और शकील भाई ने भी अपने एनालिसिस करने तो, तो लोग कहते हैं वीडियो लंबी ना बनाया कर, तो इस दफ़ा वीडियो शॉर्ट बनाने का इरादा है। गोल्ड जो क्लोज हुआ है 2013 पे क्लोज हुआ है, यानी ये कि मंथली कैंडल है और ये पिछली कैंडल से मुमासलत रखती है, यानी कि जनवरी की कैंडल के साथ मिलती जुलती है। लेकिन अभी भी बारह दिन पड़े हुए हैं इस कैंडल को क्लोज होने में। अगर मैं वीकली की बात करता हूँ तो वीकली में मार्केट नीचे वाली साइड पे एक डोजी दे के क्लोज हुई है, मतलब कि नीचे वाली साइड पे वीक है। ये वीक नई नहीं है, ये इससे पहले भी मार्केट ने तीन वीक्स बनाई थी लेकिन उसका हो नहीं सका कुछ और उसकी रिजेक्शन हो गई थी। लेकिन इस दफ़ा देखते हैं, उम्मीद तो ये की जा रही है कि मार्केट वापस पुल बैक करने के लिए तैयारियां पकड़ रही है, जिसकी इंडिकेशन मार्केट ने वीकली चार्ट पर भी दे दी है और अब मार्केट डेली के चार्ट पे भी उसकी इंडिकेशन भी दे चुकी है, कंफर्मेशन भी दे चुकी है। जो जुमे वाले दिन हमारी दादा उस्ताद के मेंबर्स की या पापा उस्ताद के मेंबर्स की यूट्यूब के ऊपर जो मॉर्निंग की स्ट्रीम होती है उसके अंदर मैंने ये बताया था कि गोल्ड जो है वो बाय में ही रहेगा। उन्होंने पूछा क्यों, तो मैंने कहा यार देखो डेली में मार्केट ने ड्रैगन फ्लाई डोजी बना दी है, इसका मतलब ये है कि उसकी मार्केट ने जुमेरात को कंफर्मेशन भी कर दी है। तो इसका मतलब ये हुआ, साफ मतलब ये है कि मार्केट अब अप साइड पे जाएगी। मार्केट ने लोगों को ट्रैप किया नाइनटीन नाइन्टी फाइव पे स्टॉप लॉस हंटिंग करने के बाद मार्केट दो हज़ार तेरह चौदह पर जाकर क्लोजिंग दे दी मार्केट ने। सो माय डियर फ्रेंड, इस पैटर्न की कंफर्मेशन की वजह से हमें लग रहा है कि मार्केट कहीं ना कहीं पूरा वीक ये थोड़ा सा अप साइड पे ट्रैवल करती रहेगी और मार्केट कहीं ना कहीं दो हज़ार तीस, दो हज़ार चालीस और दो हज़ार पचास के लेवल्स को दोबारा टच कर सकती है। सो, ये रही आपके सामने कुछ अपॉर्चुनिटीज़, मैं आपके सामने लेवल्स रख लेता हूँ, आपको बता तो दिया मैंने कब कब कैसे कैसे आपने। अच्छा, यहाँ पे डेली पे भी अगर मैं बताऊँ आपको एच फोर के अंदर डेली का मैंने आपको बता दिया, तो एच फोर के अंदर हमें जो मार्केट बेस्ट बाइंग एरिया बता रही है वो नाइनटीन नाइन्टी थ्री बता रही है। लेकिन पूरा वीक मार्केट जो है वो ट्रेस किस्म की मूवमेंट देती रही है, यानी कि स्कैल्पर्स के लिए बड़ी अच्छी मोमेंटम क्रिएट करती है ये मार्केट। ये वो सीपीआई का दिन था, सीपीआई के दिन मार्केट जो है वो दो हज़ार अट्ठाईस या दो हज़ार इकतीस से गिरी और सीधा नाइनटीन नाइन्टी थ्री पे आ गई मार्केट। और उन्नीस सौ के घर में जब दाखिल हुई तो ऐसा लग रहा था जब मार्केट अब उन्नीस सौ अस्सी और बाकी नीचे वाले एरियाज़ के अंदर जाएगी और मार्केट अब सेल ही सेल है और हम सब तैयारियां कर रहे थे। लेकिन अचानक जो यूएसडी के कुछ डाटाज नेगेटिव आए, जिस तरह के मैंने बताया retail sale, core retail sale और फिर बिल्डिंग परमिट और कुछ और डाटाज थे। फिर उसके बाद जो एफएमसी के मेंबर लास्ट वीक बात कर रहे थे तो उन्होंने भी काफ़ी नेगेटिव चीज़ें बोली हैं, जिसकी वजह से मार्केट जो है वो थोड़ा सा डॉलर इंडेक्स को काफ़ी धचका पहुंचा और डॉलर इंडेक्स वापस डाउन आना शुरू हो गया, जिसकी वजह से आपको गोल्ड के अंदर दोबारा से एक पुल बैक देखने को मिला। तो, तो प्योरली फंडामेंटल्स मार्केट मूव करती रही लास्ट पूरा वीक। लेकिन अच्छी बात यह कि टेक्निकल में हमें बता के गई मार्केट जहाँ पे भी मार्केट ने मूव करना था। अब स्टोरी यह है भाईजान कि जिन जिन लेवल से आप बाय कर सकते हो या सेल कर सकते हो मैं, मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन मैं एक चीज़ बता दूँ, प्लीज़ नोट कर लीजिएगा। गोल्ड फ़िलहाल इन्हीं एरियाज़ में रिट्रेस करेगा। और आप अगर पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको स्कैल्पिंग वाली अप्रोच रखनी पड़ेगी, साइडवे अप्रोच रख, रखनी पड़ेगी और आपको ट्रेंडिंग या ब्रेकआउट वाली बिहेवियर को जो है तर्क करना पड़ेगा और या फिर आपको उनको शिफ्ट करना पड़ेगा शॉर्ट टाइम फ्रेम पे, लाइक एम फिफ्टीन, एम थर्टीन और एच वन के ऊपर आप अपनी ट्रेंडिंग ट्रेड्स या फिर आप अपने ब्रेकआउट ट्रेड, स्विंग्स ट्रेड कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप बात करें एच फोर या आप बात करें डेली टाइम फ्रेम या वीकली टाइम फ्रेम में मार्केट जो है वो एक जगह पर स्टक है, जिसका प्रूफ मार्केट ने खुद भी दिया हुआ है कि अगर हम बात करें मार्केट ने जब जनवरी 2000 या दिसंबर 2023 से लेके मार्केट अब तक एक ही लेवल पे खड़ी है, 2077 का हाई है और जो मार्केट का लो है वो 1995 और 1999 है। तो इधर से मार्केट जो है वो एक ही रेंज में आपको ट्रैवल करती नजर आ रही है। आप ले लें नवंबर, आप लिख लें दिसंबर, आप जनवरी और फरवरी का महीना भी मैं आपको बता रहा हूँ कि मार्केट इन्हीं लेवल्स के अंदर रहेगी। सो अगर आप मेरा वीकली चार्ट देखें तो आपको बड़ा आसानी के साथ समझ आ जाएगी कि मैं क्या बात करना चाह रहा हूँ, ठीक है। सो ये एरियाज़ हैं जहाँ पे मार्केट मूव कर सकती है। तो आपको जो एरियाज़ अपने पास मार्क करने हैं या आपको अपने पास जिन एरियाज़ को स्कैल्प करना है वो लेवल्स आप अपने पास बना लें और मार्केट उसकी रिस्पेक्ट करती है और नज़र आ रहा है आपको कि मार्केट प्रीवियस तीन चार महीने की मूवमेंट देख लो तो उसी के अंदर अंदर है। सो सो बेस्ट स्ट्रेटजी रहेगी कि आप साइड वे स्कैल्पिंग और जोन बना के उसके अंदर करें और इंट्राडे ट्रेडिंग के ऊपर फोकस करें और शॉर्ट टाइम ट्रेडिंग के ऊपर फोकस करें तो इंशाल्लाह आपको अच्छा प्रॉफिट होएगा। अच्छा जी, अब हम चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे। इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए अब हम हमारा चैनल अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह स्कैल्पिंग करवा रहा है आपको। इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए एसएमसी मेथड के थ्रू शकील साहब सारा दिन बैठे रहते हैं आपको स्कैल्पिंग करवाने के लिए, शॉर्ट टाइम फ्रेम पे आपको ट्रेड करवाने के लिए। तो फॉलो शकील साहब एंड uh, हमारा चैनल जो ForexUstaad.com है उसके ऊपर मैं uh, अपनी टाइमिंग्स इंक्रीज़ करने का भी सोच रहा हूँ, यानी कि लाइव स्ट्रीम की टाइमिंग, मतलब कि हम चाह रहे हैं कि हम दिन में कम अज़ कम छः या सात घंटे आपके साथ गुजारें, आठ घंटे गुजारें। तो दो तीन घंटे हम मॉर्निंग की स्ट्रीम को दिया करेंगे, यानी कि अपने दादा उस्ताद और पेड मेंबर्स को, और चार से पाँच घंटे हमारे फ्री यूट्यूब की स्ट्रीम को देने का इरादा है। तो आप देख लें आप कहाँ पे फिट बैठते हैं, तो आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल टाइम ट्रेडर्स के लिए हम लोग एक हब बनाना चाह रहे हैं ताकि हम सब लोग मिल के बैठ के प्रॉफिट कर सकें और लॉस से बच सकें। Anyway let's back to the point. तो मेरे पास कुछ लेवल्स हैं जो मैं आपको गाइड करना चाह रहा था। लेवल है कि अगर मैंने अब मैंने सोच लिया है कि यार मैंने आर एस आई लगा, इसके लिए R S I basically best work करती है। आर एस आई, फेबोनाची और बुलिंजर बैंड, ये तीन इंडिकेटर ऑसम वर्क करते हैं जब मार्केट ट्रेंडिंग नहीं होती, मार्केट रेंज में होती है। तो आपको इन these three indicators को लर्न करना है और इन these three indicators की मदद से आपने ट्रेड करनी है। सबसे पहला नंबर है बुलिंजर बैंड का और दूसरा नंबर है आर एस आई का। आर एस आई को मैं इतना पसंद नहीं करता, लेकिन बुलिंजर बैंड ऑसम है, उसको आप लगा लो तो लाइव जिंगा डाला, वो आपको बता देगा कब कब आपने बाय करना है, कब कब आपने सेल करना है। इसके अलावा अगर आप बुलिंजर बैंड के ऊपर एक दो घंटे की ट्रेनिंग भी लेना चाह रहे हैं तो आप मुझे कमेंट में लिखो तो मैं उसके ऊपर एक ट्रेनिंग भी डिज़ाइन कर दूंगा, तो आपको उसकी पूरी स्ट्रैटेजी बता दूंगा कि इस तरह के हालात में जो गोल्ड के अंदर अभी बने हुए हैं किस तरीके से बोलिंजर बैंड की हेल्प से आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। इस तरह के हालात के ऊपर हमने एक रोबोट भी बनाया हुआ है जो रेंज मार्केट में बहुत अच्छा प्रॉफिट करता है, खुद ही बाय करता है, खुद ही सेल करता है, खुद ही टीपी लेता है, खुद ही ऐसे लेता है। तो उस रोबोट को लेने के लिए भी आप ज़रा कमेंट बॉक्स में ज़रा अपना पंजा आजमाई करें। हो सकता है कि आपकी इतनी फरमाइश आए कि मैं वो रोबोट को फ्री आपको दे दूं, या फिर अगर आप रोड रोबोट लेना चाहते हैं और अगर आपके पास एक्स्ट्रा अकाउंट है तो आर टीम से कांटेक्ट करें। Our team will guide you how you get the robot and how you earn the money by automatically by you will इंशाल्लाह earn money while you are sleeping. ठीक है, चलें आगे चलते हैं। यहाँ पे जो एरिया हमें नज़र आ रहा है, जो स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस का एरिया है, वो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है 2018, 2020 और 25 के करीब। लेकिन मार्केट को आपने इस तरह फॉलो नहीं करना। मैं अब आपको जो तरीकाकार बताने लगा हूँ, आप उस नज़र से मार्केट को देखिएगा। आप ज़रा मार्केट के साथ सबसे पहले अपने चार्ट को क्लीन करके उसके ऊपर नए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लीजिएगा, जिससे आपको मार्केट के नए लोज और नए हाइज का पता चल जाएगा। और उसके बाद आप अपनी मर्ज़ी है कि आप किस तरीके से अपने ट्रेड्स को प्लान करना चाह रहे हैं, उस पर कौन सा इंडिकेटर यूज़ करना चाह रहे हैं। जो मेरी नज़र में लेवल्स हैं वो मैं आपको सबसे पहले गाइड कर देता हूं। तो सबसे पहले जो मेरी नज़र में लेवल है 2025 और 2030 का लेवल है, जिसको मार्केट टेस्ट कर सकती है as a resistance level. Market उसको ट्रीट कर सकती है। अगर मार्केट ने सेल भी जाना है इनफैक्ट, तो मार्केट वहाँ पे 2030 पे जाके आपको एक अच्छा सेलिंग का मौका देगी और उसके बाद आप फिर भरपूर सेल करके मार्केट को 1980 को टारगेट कर सकते हैं। देखें, मेरा जो फोकस रहेगा, मेरा वो गोल्ड को सेल के ऊपर रहेगा शॉर्ट टर्म। लॉन्ग टर्म के लिए हमने गोल्ड को 1850 से बाय कर रखा है। प्लीज़ ये चीज़ अपने दिमाग में बिठा लें और उसको कभी भूलिएगा ना। और अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो ये देख लें, ये मैंने बाय किया हुआ है गोल्ड को। आ, ये आप अब अपना मेरा रियल अकाउंट देख लें, छोटा सा लॉट साइज आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको डर ना लगे। दस दस दो हज़ार तेईस से बाय किया हुआ है अट्ठारह सौ तिरसठ से। और इसके अलावा और भी तीन चार एंट्रीज हैं जो 1850, 1840, 1870, 1890 से मैंने गोल्ड को लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रखा है और उसके लिए मैं टारगेट कर रहा हूँ बाईस सौ और छब्बीस सौ को। बाईस सौ और छब्बीस सौ के दरमियान यानी कि नया, नया हाई जब लगेगा गोल्ड का तब मैं अपनी इस एंट्री को क्लोज करूँगा, अदरवाइज मैं अपनी इस एंट्री को क्लोज नहीं करूँगा। अच्छा, शॉर्ट टर्म के लिए मैं गोल्ड को नीचे देख रहा हूँ और ये आ, सबसे पहला टारगेट मेरा है जो मैं बता देता हूँ आपको 1980 है। उससे अगला टारगेट मेरा है वो 1950 है या 1942 है। उसके बाद मैं देखूंगा कि मैंने गोल्ड को आया का लॉन्ग टर्म के लिए सेल में देखना है या कोई ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ बनती हैं, फिर मैंने गोल्ड को दोबारा से 1950, 1940, 1960 से बाय करना शुरू करना है और टिल गोल्ड का नया हाई 2022, 2024, दो हज़ार 2000 आप समझ लें कि तेईस सौ, चौबीस सौ, पच्चीस सौ को टारगेट करूंगा या छब्बीस सौ को टारगेट करूंगा, जो कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह इसी साल के अंदर हाँ, हमने बेंचमार्क बनाया हुआ क्रिएट होगा। चले यहाँ पे आ जाएं। अब यहाँ पे सबसे पहला लो तो आपको बता दिया 1980 का लगने वाला है। तो सबसे पहले हम 1980 को बुक मार्क कर लेते हैं कि भाई 1980 तो मार्केट लगा ही रही है, और ये हमने अब 1930 से 2030 से करना है, 2040 से सेल करना है। ये अब आपकी हेडेक है, आप कहीं किसी भी लेवल से सेल करें, आप उसको टारगेट करें कि मार्केट नीचे आएगी। अच्छा, अभी जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, अभी आप कहेंगे सर आपने तो बताया था ये डोजी बनी है, मार्केट ने कंफर्मेशन दे दिया और मार्केट को अपसाइड पे हम देखेंगे, तो यार ये तो मैं कह रहा हूँ ना, मैं कभी मुकरा हूँ कि मार्केट ये 2040 और 2060 को टच कर सकती है, और उसके बाद जो हम देख रहे हैं लो वो 1980 का है। या मार्केट उससे पहले ही कोई रिजेक्शन क्रिएट करे तो फिर 1980 को देखेंगे, फिर 1960 को भी देखेंगे और 1950 को भी देखेंगे। तो these are the level. फिर सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात है, मैंने ये कही कि मार्केट एक जगह पर रेंज कर रही है, हर दूसरे तीसरे दिन मार्केट रेंज करेगी, तो रेंजिंग मार्केट से प्रॉफिट कमाना सीखो। ट्रेंडिंग में मार्केट में इतना खास कोई ट्रेंड नहीं है कि मैं देखूंगा मार्केट एकदम से एक सौ उन्नीस सौ साठ पे आ जाए, वो नहीं है। मार्केट आहिस्ता आहिस्ता आएगी, आहिस्ता आहिस्ता अप जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता डाउन जाएगी। तो सबसे पहले मंडे को तो मार्केट बंद रहेगी क्योंकि मंडे को ऑब्जर्वेशन डे, डे है, मार्केट बंद रहेगी। तो मार्केट जो है अप साइड पे मोमेंटम करेगी ट्यूसडे और वेडनेसडे को। जब अप साइड पे मूव करेगी तो गोल्ड की मार्केट जो है वो 2040 को भी टच कर सकती है और 2050 को भी टच कर सकती है। तो इसको टारगेट करें आप, और उसके बाद फिर हम 1980 के लिए गोल्ड को सेल करेंगे। आज की वीडियो मैं अपना मुख्तसर इसलिए रख रहा हूँ कि अब्बास भाई का भी मोमेंटम आना है, अभी अब्बास भाई का भी एनालिसिस आने हैं और शकील साहब के एनालिसिस भी आने हैं, तो वो भी आपको गाइड करेंगे। तो अपनी वीडियो में इस तरह मुख्तसर करके इसको मैं वाइंड अप कर रहा हूँ। अगर आपको हमारे गोल्ड के वीकली एनालिसिस पसंद आ रहे हैं और स्पेशली अगर आपने नेचुरल गैस की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो XNG की वीडियो आप कल जो पोस्ट की थी वो लाजमी देखें, जिसमें हमने प्रोफेसर इरफान फानी साहब ने और मैंने Fundamental Technical Analysis करके आपको एक परफेक्ट स्ट्रेटजी दी थी और बताया था किस तरीके से आप हज़ार दो हज़ार डॉलर के साथ बीस से पचास हज़ार डॉलर अर्न कर सकते हैं विद इन थ्री मंथ। तो वो वाली वीडियो भी देखें, ज़रा ऊपर ज़रा कमेंट में मैंने पिन किया हुआ है उसका यू आर एल भी, और ऊपर आई के बटन पर भी प्रेस करके देख सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मौजूद है, वो भी वीडियो वॉच कीजिएगा। आप इन दो में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक ले जाते हैं, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया रहील भाई, आपने मुझे मौका दिया SMC के हवाले से। तो इसमें दो तीन चीज़ें गाइड करने वाली हैं। सबसे पहले H4 का हमारे पास गोल्ड का चार्ट ओपन है। H4 के चार्ट के अंदर हमें नज़र आ रहा है जो हमारे पास उन्नीस सौ पचासी का लेवल है, बहुत अच्छे तरीके से वर्क किया मार्केट ने, इसको टैप किया और बाय की तरफ हमें नज़र आ रही जाती हुई। तो अब आने वाले वक्त में क्या होगा, देख रहे हैं कि आइंदा इस वीक के अंदर क्या होने वाला है। तो SMC के हवाले से अगर देखा जाए तो H4 के अंदर अभी तक बाय ही नज़र आ रहा है और उसकी रीज़न के अभी तक इसका जो ट्रेंड है वो बाय का है, लेकिन ट्रेंड बाय में जाने के लिए उससे पहले मार्केट में जो वैलिड ऑर्डर ब्लॉक्स हैं, ऑर्डर फ्लो है, मार्केट उसको फिल करिए। सबसे फर्स्ट हमारे पास जो लास्ट पीओआई था उन्नीस सौ पचासी का, और हमारा एक्सट्रीम लेवल का जो अभी तक अनमिटिगेट है उन्नीस सौ सैंतालीस का। तो अभी आ, हम लोग चार्ट पे गौर करें तो इम्पल्स मूव सेल साइड में काम कर रही है, तो ये जस्ट एक करेक्टिव मूव हमें हो सकती है। ये कहाँ तक हो सकती है ये मैं दिखा देता हूँ आपको, और इस इस मूव का किस तरह से कंफर्मेशन होगी कि ये मूव अब बाय साइड में ही वर्क करेगी या फिर नेक्स्ट मूव सेल साइड पे ट्रांसफ़र हो जाएगी। उसके लिए मैं आना चाहूँगा सबसे पहले एम पंद्रह के चार्ट के अंदर। देखिए एम पंद्रह के चार्ट के अंदर जो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हमें नज़र आ रहा है वो सेल साइड पे है। मार्केट ने बड़े भरपूर अच्छे तरीके से अपने order blocks, order flow fill किए हैं और सेल साइड में हमें कंफर्मेशन दी, हमने सेल भी किया अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन। तो अब दोबारा से मैं देख रहा हूँ जो सबसे पहले फेयर वैल्यू गैप है, फेयर वैल्यू गैप के अंदर जो हमारे पास ओ टी ई लेवल है वो लेवल है 2016 का। अगर मार्केट इसके ऊपर जिस जगह के ऊपर मार्केट है, मंडे को स्टार्ट होती है, यहाँ पे कंफर्मेशन देती है सेल की, कैंडल स्टिक के हवाले से, लिक्विडिटी स्वीप के हवाले से, एसएमसी के हवाले से, तो हम डेफिनेटली यहाँ से इसको सेल करके स्कैल्पिंग में अर्निंग करेंगे, पिप्स अर्न करेंगे हम। उसके बाद जो हमारे पास यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक नहीं है कोई भी, इसमें आके हमारा जो विक है वही ऑर्डर ब्लॉक का काम करती है। तो उसमें कौन सी है, दो हज़ार उनतीस का लेवल है, दो हज़ार उनतीस दो हज़ार तीस का लेवल मुझे नज़र आ रहा है कि अगर मार्केट इसको फिल करने ऊपर आती है, टैब करती है, तो डेफिनेटली यहाँ से हम इसको सेल कर सकते हैं। तो इसमें हमें सिंपल सी चीज़ें नज़र आ रही है कि अगर मार्केट हमें रिजेक्शन नहीं देती बाय की, तो हम बाय करेंगे इसको 2030 तक। और अगर मार्केट इसी लेवल से 2016 के ऊपर अगर सेल की कंफर्मेशन देती है तो 2016 के ऊपर हमारा सेल की पोजीशन होगी और 2020, 21, 22 के ऊपर हमारा इसका एस एल होगा या हमारे मनी मैनेजमेंट के हिसाब से हमारा प्लान होगा। तो ये सिंपल है, या तो हम इसको इसी लेवल से बाय करेंगे अगर कंफर्मेशन नहीं होती। हो सकता है मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेशन करे, लेकिन अगर कंसोलिडेशन के जो ब्लॉक से मार्केट निकलती है बाहर की तरफ, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, तो हम इसको बाय या सेल कर सकते हैं। कहाँ तक बाय कर सकते हैं? 2030 तक। 2030 के ऊपर चंद वैलिड रीजंस हैं कि मार्केट यहाँ टैप करेगी और वापस रिवर्स होगी, उसकी कुछ वजह है। एक, यहाँ पे हमारे पास वैलिड वैलिड ऑर्डर ब्लॉक है वीक का, तो 2030 का लेवल सेल के लिए। अगर कंफर्मेशन होती है या फिर मार्केट हायर हाई को क्रॉस करके विक लगा के नीचे की तरफ आती है एच वन के अंदर, एम पंद्रह के अंदर, उसकी मैं आपके लोगों के साथ रीज़न शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले अभी तक ये ऑर्डर ब्लॉक है 2030 के ऊपर। अब इससे थोड़ा सा हट जाते हैं हम। अगर इसको हायर हाई को मार्केट क्रॉस करके कैंडल ऊपर की तरफ क्रॉस कर देती है और कंफर्मेशन हो जाती है, तो ये एक चेंज ऑफ करेक्टर का साइन होगा। फिर हम यहाँ से सेल नहीं करेंगे, बल्कि हम यहाँ से इसको बाय करेंगे 2030-34 के लेवल से विद कंफर्मेशन के साथ। ये मुकम्मल आपको समझा रहा हूँ। इस तरह से हम मुख्तलिफ जगह के ऊपर मुख्तलिफ पोजीशंस बना सकते हैं बाय और सेल की तरफ स्कैल्पिंग के थ्रू या शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग करते हैं या फिर लॉन्ग टर्म के लिए, उसके लिए ज़रूरी है छोटे स्ट्रक्चर को समझना। सबसे पहले यहाँ पे क्रॉस ओवर हो, हम बाय करें, क्रॉस सेल की तरफ कंफर्मेशन हम सेल करेंगे क्योंकि स्ट्रक्चर अभी तक सेल की साइड पे। दूसरा दो हज़ार उनतीस के लेवल को मार्केट तीस के लेवल को टेस्ट करती है, कंफर्मेशन देती है, हम सेल करेंगे। अगर हायर हाई को क्रॉस करती है और सिर्फ लिक्विडिटी स्वीप करती है, विक लगा के नीचे आती है मार्केट, फिर भी हम सेल करेंगे। और अगर हायर हाई को मार्केट क्रॉस कर देती है अच्छे अच्छे कैंडल के साथ, स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ, और कंफर्म कर देता है, हम फिर इसको दोबारा से बाय करेंगे। यहाँ पे चेंज ऑफ करेक्टर हो जाएगा, फिर हमारा स्ट्रक्चर जो है वो एच फोर वाला वैलिड हो जाएगा, बाय की तरफ चलना स्टार्ट हो जाएगा। एक रीज़न। दूसरी चीज़ मैं आपको साथ शेयर करना चाहूँगा, मार्केट हमेशा अपने हाई और लोज को फिल करके वहाँ पे लिक्विडिटी स्वीप करके उनको तोड़ के इस तरह जाहिर करवाती है कि अब मार्केट नीचे गई, तो उसके बाद हमेशा रिवर्स होती है। पहले तो उसकी चंद एग्जाम्पल्स हैं, लेट्स सी, हम देखते हैं। यहाँ पे मंडे वाले दिन का जो हाई था वो नेक्स्ट डे के ऊपर लिक्विडिटी स्वीप हुई है। लग रहा था कि अब मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी, लेकिन इस तरह नहीं हुआ। दो हज़ार तीस के लेवल के ऊपर हमारे पास वैलिड कंफर्मेशन थी सेल की, तो उस लिहाज से प्रीवियस डेली हाई जो है वो भी लिक्विडिटी स्वीप हुई है और मार्केट ने सेल की है। और उसी दिन का जो लो है वो वेडनेस वाले वेडनेसडे वाले दिन मार्केट ने लिक्विडिटी स्वीप की है। लगा जिस तरह मार्केट अब नीचे की तरफ निकल जाएगी, लेकिन नहीं, मार्केट ने हमें कैंडल स्टिक के थ्रू भी कंफर्मेशन दी और लिक्विडिटी स्वीप भी हुई यहाँ पे इस लेवल के ऊपर, दो उन्नीस सौ छियासी के लेवल के ऊपर, तो हमने इसको बाय किया। और अब हमारे पास जो डेली हाई आ रहा है वो दो हज़ार पंद्रह का है और जो फ्राइडे वाले दिन का लो है उन्नीस सौ पचानवे का है। यहाँ तो मार्केट स्टार्ट होगी, इसको टेस्ट करेगी दो हज़ार पंद्रह के लेवल को और सेल साइड पे हमें जाती हुई नज़र आएगी, या फिर इसको क्रॉस करेगी। क्रॉस करने के बाद जो हमारे पास प्रीवियस वीकली हाई है दो हज़ार तीस का लेवल, जो कि रेजिस्टेंस लेवल है, अब यहाँ पे आके मार्केट लिक्विडिटी स्वीप करेगी, सेल की कंफर्मेशन दी कि हम सेल करेंगे। अगर इस तरह की जिस तरह ये प्रीवियस डेली हमारे पास लो है, यहाँ पे मार्केट ने बड़ी स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन के साथ इसको क्रॉस किया, तो यहाँ पे तो हम हरगिज़ बाय नहीं कर सकते लो के ऊपर। तो यही चीज़ है कि यहाँ पे भी हमें वीकली हाई भी है, डेली हाई भी है हमारे पास, तो हम यहाँ पे अगर कंफर्मेशन हो जाती है सेल की तो हम लाजमी इसको सेल करेंगे इस लेवल से। और चाहे इस दोबारा ये दो हज़ार पंद्रह तक हमें सेल की कंफर्मेशन दे, यहाँ पे आगे दोबारा बाई की कंफर्मेशन हो, लेकिन एक दफ़ा यहाँ से बाय सेल की तरफ दो हज़ार तीस के लेवल से सेल की हमें मूव मिल सकती है। तकरीबन सत्तर से साठ परसेंट चांसेस हैं कि यहाँ से सेल की हमें मूव मिलेगी। तो नेक्स्ट हमें हमारे पास जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अगर यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन होती है बाय की तो हम लाजमी बाय की तरफ चलेंगे।
एक तो एसएमसी के हवाले से हाई चोक हो जाएगा, दूसरा ये रेजिस्टेंस लेवल टूट जाएगा। आ, मुझे जो लग रहा है कि 2030 के लेवल को मार्केट टेस्ट लाजमी करेगी और लिक्विडिटी स्वीप करेगी और दोबारा से हमें सेल की कंफर्मेशन मार्केट देगी। और इसके अलावा अगर मैं इस इस चीज़ के ऊपर आ जाऊं, हमारे पास अभी तक लास्ट मंथ का और लास्ट टू वीक्स का जो हाई वॉल्यूम है वो 2030 के लेवल के ऊपर है। मार्केट इसको टेस्ट करने की हम एक हाई मैग्नेट का काम करता है ये वाले एरिया दो, जिस तरह मार्केट ने कितनी देर इस बार मार्केट यहाँ नीचे निकली है, फिर दोबारा वापस ऊपर गई है, वापस इसी, यानी कि यहाँ पे हाई वॉल्यूम था और हमें पहले से पता था और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था, हमने यहाँ इसको बार बार ट्रेड भी किया हुआ इसी लेवल से। अब मैं दोबारा देख रहा हूँ कि ये हाई मैग्नेट है, मार्केट इसको दोबारा से टेस्ट करेगी और अगर 2030 के लेवल को टेस्ट करके सेल की कंफर्मेशन दे, डेफिनेटली हम यहाँ से सेल करेंगे। और अगर वही दूसरी चीज़ अगर यहाँ से क्रॉस करती है स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ बाय साइड में, तो हमारे लिए बाय करने के लिए दो तीन एविडेंस हो जाएंगे। रेजिस्टेंस लेवल टूट जाएगा एक, दूसरा हमारा previous weekly high, previous daily high वो टूट जाएगा, तीसरा हमारा स्मार्ट मनी के अंदर एम पंद्रह के अंदर चेंज ऑफ करेक्टर का साइन होगा। यानी कि 2030 से सेल करने के लिए हमारे पास तीन चार एविडेंस हैं और यहाँ से बाय करने के लिए भी हमारे पास तीन चार एविडेंस हैं कि क्यों बाय होगा और क्यों सेल होगा। तो तब तक के लिए मैं इसको ज़्यादा कोशिश करूंगा दो, इस लेवल से 2011 से। अब अब लास्ट वीक जो हमारे पास वॉल्यूम आ रहा है, ये ये वाला लास्ट वीक वो आ रहा है 1990 के लेवल के ऊपर। तो उस लिहाज से मैं देख रहा हूँ कि मार्केट यहाँ से बाय की कंफर्मेशन दे, मैं 2030 तक बाय करूँगा। मार्केट सेल की कंफर्मेशन दे, मैं उन्नीस सौ बानवे तक सेल करूँगा। और उन्नीस सौ बानवे से एक दफ़ा फिर हमें रिजेक्शन मिलेगी सेल की, दोबारा से बाय होगा। तो ये चंद अपॉर्चुनिटीज़ हैं बाय और सेल के लिए, जिसे हमें नेक्स्ट वीक के अंदर कैश करना है लाजमी। तो बा, बाकी हम बॉल टू बॉल कमेंट्री चलती रहेगी हमारी लाइव स्ट्रीम के अंदर, बने रहे हमारे साथ। इंशाल्लाह आपको हर वक्त की खबर मिल जाएगी और दादा उस्ताद के ग्रुप के अंदर भी हम आपको साथ साथ ही बताते रहेंगे। तो लाजमन जुड़े रहे हमारे साथ ForexUstaad के साथ के साथ। और आने वाले वक्त में हम एसएमसी के कोर्सेज आ रहे हैं टेक्निकल के, जो लोग भी इसमें इनरोल होना चाह रहे हैं लाजमन ज्वाइन करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।